Hello students, welcome to Social Educator. आज हम बात करेंगे सी बी एस ई ने जो न्यू सैम्पल पेपर रिलीज़ किया है उसके पैटर्न के बारे में। यह आपका बेसिकली सोशल साइंस का पैटर्न है जो चेंज हुआ है आपके बाद। बेटा आपके बाद जो क्वेश्चंस हैं आपके, पहले क्या होता था वन टू ट्वेंटी क्वेश्चंस होते थे आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन, लेकिन अब उनको कम करके कितना कर दिया है, सिक्सटीन क्वेश्चन कर दिया। यानी आपके objective type question sixteen question आएंगे, उसमें आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन भी ऐड होंगे, फिलअप्स भी होंगे और एम सी क्यूज़ भी होंगे। मीन्स जो मैक्सिमम क्वेश्चंस होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। बी सेक्शन जो आपका है वो सेवनटीन से ट्वेंटी टू क्वेश्चन नंबर, वो आपका एटीन यानी एटीन मार्क्स का होगा टोटल, यानी वो थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, सिक्स क्वेश्चंस, ठीक है। सी सेक्शन आपका एक न्यू ऐड हुआ है बेटा, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। पहले क्या होता था, पहले इस पोर्शन को अलग अलग, जैसे अलग अलग सेक्शन होते थे उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐड कर दिए जाते थे और उनको वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कह दिया जाता था। चाहे हम लोग उनको हॉट क्वेश्चंस कहें, चाहे वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कहें, चाहे सोर्सेज को क्वेश्चन कहें, वो एक ही बात होती है। तो ये आपके होते थे ये आपके अब है फोर मार्क्स के हैं, फोर ही क्वेश्चंस आएंगे आपके, तो टोटल आपका सिक्सटीन मार्क्स का होगा। इसके बाद जो डी पार्ट होगा वो आपका लॉन्ग क्वेश्चन का होगा। लॉन्ग क्वेश्चन में आपका ट्वेंटी सेवन से थर्टी वन जो क्वेश्चन होंगे वो आपके लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, फाइव फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपको सिक्स टू सेवन पॉइंट्स लिखना कंपलसरी है विद सब पॉइंट्स, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया हुआ है। इसके बाद सेक्शन ई है, पहले डी पार्ट तक होता था, लेकिन अब जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है उसका एक पार्ट अलग से बना के अब ई सेक्शन तक हो गया है। तो मैप तो आपके पहले भी आते थे, अब भी आते हैं। पहले आपका सिक्स मार्क्स का मैप था, लेकिन अब वो मैप आपका फाइव मार्क्स का कर दिया है। तो फाइव मार्क्स के मैप में बेटा आपके टू मार्क्स जो होंगे वो हिस्ट्री के मैप में से आएगा क्वेश्चन, और जो थ्री मार्क्स का होगा वो आपके ज्योग्राफी में से आएगा। तो ये आपका पैटर्न है। मैं एक बार आपको पेपर भी दिखा देती हूँ कि किस तरीके का सैम्पल पेपर है जो आपके पास सी बी एस ई ने आज रिलीज़ किया है। ये देखिए आपका, ये आपका सैम्पल पेपर है जो सी बी एस ई ने रिलीज़ किया हुआ है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दे दूँगी और और जो सब्जेक्ट है उसमें भी जो सैम्पल पेपर जो चेंज हुआ है उनका भी लिंक आपको मिल जाएगा, जो जो चेंजेस आए हैं। ये आपके जैसे ये क्वेश्चन है आपके वन वन मार्क्स के question, one to sixteen question है। इसके बाद ये one to sixteen thirteen question है, ये इलेवन क्वेश्चन में वही दिया हुआ है। आ, इसके बाद इसके बारे में पूरा बताया हुआ है। थर्टीन क्वेश्चन आपका करेक्ट ऑप्शंस वाला है, यानी मैक्सिमम आप क्वेश्चन देख सकते हो कि एम सी क्यूज़ की फॉर्म में ज़्यादा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपका क्वेश्चन नंबर दे रखा है, यानी थ्री थ्री मार्क्स के सिक्स क्वेश्चन थे आपके। या आपका इसमें से बेटा सिर्फ शॉर्ट फॉर्म में दे रखा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ सेवनटीन क्वेश्चन में सिर्फ इसमें दो पॉइंट्स लिखे हैं तो आप भी यही दो पॉइंट्स लिखोगे। ये सिर्फ आप लोगों के लिए हिंट के लिए बताया हुआ है कि कहाँ पर आपका किस टाइप का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके देखो आप कोई भी थ्री पॉइंट्स लिख सकते हो इनमें।
ये आपका पूरे थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है सारे। आप देख रहे हो ना कि किस तरीके से इन्होंने जो आंसर की रिलीज़ की है उसमें पॉइंट टू पॉइंट हर चीज़ लिखी हुई है। तो आपको भी आंसर जो है वो इसी तरीके से लिखना है जैसे इसमें पॉइंट्स टू पॉइंट लिखा हुआ है आपका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी आपका थ्री मार्क्स का है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी आपका थ्री मार्क्स का है। इसके बाद जो क्वेश्चन है आपका value based question section C, उसमें आपका बेटा फोर मार्क्स का है। फोर मार्क्स में आप देख रहे हो कि आपको एक पैराग्राफ पढ़ना है और पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आपको उसका आंसर देना होगा, ठीक है। तो ये देखो आपका पैराग्राफ पढ़ने के बाद आपको ये आंसर्स आपको इसमें से दिए पूछे गए हैं, इसके आंसर्स आपको देने होंगे। इसके बाद ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन भी देखो, ये भी आपका वही है वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, इसी में भी इसमें भी आपको पैराग्राफ पढ़ना है और उसके बाद उसका आंसर देना है। ट्वेंटी फाइव भी आपका ऐसे ही है, पैराग्राफ पढ़ना है और उसके बाद आपको उसका आंसर देना है, ठीक है। और ट्वेंटी सिक्स भी है। देखो कितना अच्छा हो गया है आपके लिए कि पैराग्राफ आएंगे, यानी फोर मार्क्स तो आपके इजीली आएंगे अगर आप एक पैराग्राफ को बहुत अच्छे से पढ़ोगे। और वो पैराग्राफ कहीं बाहर से नहीं होगा, आपके चैप्टर में से ही होगा बेटा। आपको चैप्टर में से वो पैराग्राफ पढ़ना है, उसके एम सी क्यूज़ भी फॉर्म में दिए दिए हुए हैं क्वेश्चन, आपको सिर्फ ऑप्शन में टिक लगाना है, आपको जो आपका बिल्कुल ठीक ऑप्शन होगा उसको आपको टिक करना है। इसके बाद ट्वेंटी सेवन क्वेश्चंस आपका आप फाइव मार्क्स का है, जिसमें आपको पॉइंट टू पॉइंट हर चीज़ लिखनी है। थर्टी वन क्वेश्चन तक आपके पॉइंट टू पॉइंट आपके सारी चीज़ें होंगी। मैक्सिमम जो फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं बेटा वो और में आते हैं, ताकि आपके पास ऑप्शंस हो कि आपको कौन सा आंसर, आपको किसका जो उसका ज़्यादा अच्छा से आता है आपको आंसर, आप सिर्फ उसी का आंसर देंगे। थर्टी टू क्वेश्चन जो आपका लास्ट क्वेश्चन होगा वो मैप बेस्ड क्वेश्चन होगा, जिसमें आपको बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट करना है अपना मैप, आपको पेंसिल यूज़ करनी है। उसके बाद आप मैप का आंसर दोगे। जैसे आपका हिस्ट्री का जो मैप होगा वो अलग होगा, टू मार्क्स का है। आपका दूसरा मैप जो होगा वो अलग होगा जो आपको करना है। अच्छा, एक चीज़ और होती है जो स्टूडेंट्स जो गलती करते हैं बेटा, ये आपका जो है ये वाला जो पार्ट होता है ये विजुअल इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए होता है, यानी जिनको दिखाई नहीं देता है उनके लिए होता है बेटा। क्योंकि आप ये आप ये मत कहना कि जो दिखाई नहीं देता वो पेपर कैसे अटैम्प्ट करते हैं बेटा, उनका पेपर के लिए उनको कोई हेल्पर मिलता है, लेकिन वो हेल्पर जो है वो मैप फिल करने में हेल्प नहीं कर सकता है, तो उसके लिए उनको क्वेश्चंस के फॉर्म में दिए जाते हैं। लेकिन हाँ ये है, आप इन क्वेश्चंस को फॉर्म पढ़कर अगर आपके इन आंसर्स में से कोई आंसर मैच कर रहा हो, आप ये देख सकते हो किस क्वेश्चन में कोई आंसर मैच कर रहा है या नहीं, तो आप उसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर दे सकते हो। तो आपको अपना सिर्फ ये थर्टी टू का ये वाली पार्ट को ही कंप्लीट करना है, अब बाकी इनको विजुअल वाला को आप नहीं करोगे। ये देखो ये आपका मैप है, उसके बाद मैप का आंसर दिया हुआ है। तो ये है आपका जो न्यू पैटर्न चेंज हुआ है बेटा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सैम्पल पेपर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो। इनफैक्ट आपको सारे जितने भी आपके जितने भी सिलेबस में जो जो सब्जेक्ट्स हैं उन सब का ही लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप सैम्पल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, I hope आपको ये Video पसंद आई हो। Thank you.